नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्रोसेणजीत और आप लोग देख रहे हैं टेक हेल्प दोस्तों आज हम इस सरकिट को बनाना सिखेंगे ये एक मॉस्किवटो डिपेलेंट सरकिट है तो चलिए सुरू करते हैं और इस सरकिट को बनाना सीख लेते हैं दोस्तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना पड़ेगा एक पाइजो स्पीकर और एक BC547 टांजिस्टर और दोस्तो ये पाइजो स्पीकर बहुत ही आसानी से किसी भी पूराने बज़र के अंदर आपको मिल जाएगा उसके बाद इस टंदिस्टर का इमिटर पीन हम इस पाइजो स्पीकर के इस पॉइंट के साथ इस टंदिस्टर का बेस पीन हम इस पाइजो स्पीकर के इस पॉइंट के साथ और इस टंदिस्टर का कलेक्टर पीन हम इस पाइजो स्पीकर के इस पॉइंट के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हमें लेना परेगा एक 220 के रेजिस्टर उसके बाद इस 220 के रेजिस्टर को हम इस टांजिस्टर के कलेक्टर पिन के साथ और बेस पिन के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हमें लेना परेगा दो पीस 100 के रेजिस्टर और एक LED बर्ब उसके बाद एक 100 के रेजिस्टर हम इस LED बर्ब के नेगेटिव पिन के साथ और इस पाइजो स्पिकर के इस पॉइंट के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे उसके बाद दूसरा 100 के रेजिस्टर हम इस LED बर्ब के पॉजिटिव पिन के साथ और इस पाइजो स्पिकर के इस पॉइंट के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे तो दोस्तों ये सर्कृट टैयार हो चुका है तो चलिए अब हम इसे चेक करके देखते हैं तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसानी ही से एक मौस्किवटो डिपलेंट सर्किट अपने घर पे ही बना सकते हैं तो दोस्तों आज इतना ही आप लोगों से फिर बात होगी अगले ट्यूटोरियाल में तप के लिए बाइ फ्रेंस और थैंक्स पर वाचिंग